Hello student, we start standard 7 science chapter number 9 heat. Heat is the temperature. Okay, यहाँ पे आपको कुछ पिक्चर दिखाए रहे हैं। यहाँ पे देखिए, ये पिक्चर में हीट दी जा रही है जिसके कारण दूध बॉईल हो रहा है। बच्चे के इसमें टेम्परेचर के लिए थर्मामीटर लगाया गया है। आपको पता है थर्मामीटर टेम्परेचर नोटिस करने के लिए लगाया जाता है। ग्लास में बर्फ़ रखी हुई है, आइस रखी हुई है। आइस में पता है आपको कि ग्लास के बाहर ड्रॉपलेट्स आ जाते हैं बिकॉज ऑफ जो बाहर का टेम्परेचर है वो हाई रहता है और अंदर का जो कूल टेम्परेचर रहता है जिसके कारण ये वाला जो टेम्परेचर है वो आउटर टेम्परेचर के कम नियरेस्ट होने के कारण कूल टेम्परेचर वार्म टेम्परेचर में कन्वर्ट होता है। यहाँ पे इन कूल है एकदम, बाहर एनवायरनमेंट एकदम सर्दी है, तो ये वो हीट से अपने को गर्म कर रहे हैं। सेम थिंग बफेलो है, एक लेक में नहा रही है। दैट मीन्स हर उसमें आपको हीट के अलग-अलग प्रॉपर्टीज़ बताई गई है कि किस तरह से हीट अलग-अलग रूप में हमको मिलती है और हम उसकी प्रॉपर्टीज़ को यूज़ करते हैं। ओके, अभी करंट में विंटर सीज़न चालू है। आप बार-बार अपने हाथों को रब करते हो, पाम को रब करते हो और अपने फेस में लगाते हो, तो आपको हल्का सा हाई वार्मनेस लगता है, गर्म लगता है। तो ये भी एक हीट ऑब्जर्व होती है जब हम रब करते हैं कोई चीज़ को। We come to know some properties of heat energy from the example in the picture. कुछ ये सारी प्रॉपर्टीज़ अलग-अलग हीट की हैं। The sun's heat has many effect and uses. आपको पता है सन की हीट के भी बहुत से इफेक्ट और यूजेस हैं। सोलर कैसे हमारे, सोलर हीट कैसे हमारे अर्थ तक पहुंचती है, पानी कैसे बॉयल होता है हीट के थ्रू, डिक्रीज कैसे होता है, ही, हीट हमको कैसे मिलती है, मॉइस्चर कैसे एयर का कूल हो जाता है आइस क्यूब का। इस तरह से अलग-अलग फॉर्म में टेम्परेचर का सबसे सब्सटेंस का टेम्परेचर चेंज होता है। ट्रांसफ़र ऑफ हीट, सबसे पहला मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट है transfer of heat. Why does the halwai wrap on a cloth around the end of his slotted spoon while stirring the boiling milk in his large kadai? आपने देखा है हलवाई लोगों की कढ़ाई बहुत बड़ी-बड़ी रहती है, उसमें वो एक बड़ा सा एक, रहता, स्पून रहता है उनका, उसमें वो कपड़ा लगा के रखते हैं और जब वो बॉयल मिल्क को हिलाते हैं तो वो कपड़ा लगा रहता है और उसमें अपना हैंड पकड़ते हैं। आपको पता है कि जो वो स्पून है वो मेटल का बना होता है। Metal is a good conductor of heat. Heat metal है वो हीट का गुड कंडक्टर है। तो अगर वो हीट ट्रांसफ़र हो रही है, हीट जैसे ट्रांसफ़र हो रही तो वो स्पून का जो एंड है वो बहुत गर्म हो जाएगा और जैसे ही उसको हलवाई टच करेगा तो उसकी जो उसको जलन होगी या गर्म लगेगा। इसके लिए वो हलवाई उस पे कपड़ा लगा के रखता और कप क्लोथ लगाते हैं। जो क्लोथ है वो बैड कंडक्टर ऑफ हीट है। ओके, इसलिए वो लोग अपने जो स्पून में रैप करते हैं क्लोथ को। Why do we hold a steel glass in a handkerchief while drinking hot milk from it? हम भी घरों में गर्म दूध पीते समय एक कप हैंकर हैंकी ले लेते हैं पकड़ने के लिए, जिससे कि वो हमें गर्म ना लगे दूध का ग्लास। हम घरों में मदर्स वगैरह भी कोई भी गर्म चीज़ उठाने के लिए कपड़े का यूज़ करते हैं, क्लोथ का यूज़ करते हैं और भी बहुत सारे एग्जाम्पल हमको देखने में मिल जाते हैं डेली लाइफ में। When we take a hot object in the vicinity of cold one, जब भी कोई hot object surrounding cold surrounding में आता है तो the cold object becomes warm and the hot one become cooler. तो जो कोल्ड ऑब्जेक्ट है वो हल वार्म हो जाएगा और जो हॉट ऑब्जेक्ट है वो कूल हो जाएगा। इसका सबसे बेस्ट एग्जाम्पल हम लेते हैं, आपका गर्म दूध का ग्लास है, आप उसको, आपको उसको ठंडा करना है तो आप एक काम करिए, एक बर्तन लीजिए, उसमें ठंडा पानी लीजिए और वो जो आपका ग्लास है गर्म दूध का उसको उसमें रख दीजिए। थोड़ी देर बाद जब आप ग्लास को निकालेंगे तो जो आपका गर्म दूध है वो ठंडा हो जाएगा, मतलब पीने लायक हो जाएगा, आप उसको पी सकते हो। तो ये इसलिए हुआ क्योंकि जो हमारा कूल वाटर था वो गर्म दूध की तरफ ट्रांसफ़र हुआ हीट, और जो गर्म हीट थी वो कूल की तरफ ट्रांसफ़र हुई, दोनों एक दूसरे को कूल और वार्म कर देते हैं। तो ये हमारा हीट का ट्रांसफ़र होता है। Heat is a transfer from a hot body to a cold body. दोनों तरफ से ट्रांसफ़र होती है हीट। हॉट बॉडी की हीट कोल्ड बॉडी में जाती है और कोल्ड बॉडी की हीट किसमें ट्रांसफ़र हो जाती है, हॉट बॉडी में। The transfer of heat means the flow of heat from one place to another. और जो ये हीट का ट्रांसफ़र है वो फ्लो करता है एक जगह से दूसरी जगह।
Why do we wear woollen cloth in winter? हम वुलन क्लोथ क्यों पहनते हैं विंटर में? तो जो एयर है वो पुअर कंडक्टर है हीट का, और वुलन क्लोथ अलाउ नहीं करता ट्रांसफ़र ऑफ बॉडी को heat. Therefore do not feel cold in woollen cloth. इसीलिए हमको ठंडी के दिनों में वुलन क्लॉथ पहनने पे हमको ठंड नहीं लगती है। And get protect from cold in winter, जिससे वो हमको प्रोटेक्ट करता है विंटर में कोल्ड से। मोड्स ऑफ हीट ट्रांसफ़र। अब हीट ट्रांसफ़र डिफरेंट डिफरेंट तरीके से होती है, तो हमारे पास यहाँ पे मोड ऑफ हीट ट्रांसफ़र है कंडक्शन, कन्वेक्शन एंड रेडिएशन। तो आज हम सबसे पहले कंडक्शन के बारे में पढ़ेंगे। सबसे इजी एग्जांपल कंडक्शन का हम लेते हैं। आप एक बर्तन लीजिए, उसको गैस पे गर्म कीजिए। ओके, तो सबसे पहले आप देखते हैं जो, अ, बेस है, जो हीट के बिल्कुल नीचे का हिस्सा है, तो वो सबसे पहले गर्म होगा, तो आप उसको टच भी नहीं कर सकते, लेकिन ऊपरी, ऊपर का जो पार्ट है उसको आप टच कर सकते हो थोड़ी देर के लिए। उसके बाद वो ट्रांसफ़र होगी हीट, जैसे ब-, आप धीरे धीरे ट्रांसफ़र होती है हीट, तो वो बर्तन है वो भी बहुत गर्म हो जाएगा। लेकिन स्टार्टिंग में सब वो नीचे का पार्ट ही गर्म होता है, क्योंकि वो हीट के एकदम बॉटम में हीट सबसे ज़्यादा लगती है। यहाँ पे एक एग्जाम्पल है, एक एक्टिविटी है। एपरेटस यूज़ किए गए हैं यहाँ पे, bar of stainless steel, aluminium rod and copper, तीन टाइप की रॉड्स ली गई हैं, कैंडल्स ली गई हैं, बर्नर लिया गया है और पिंस ली गई हैं। ओके, ये पूरा अरेंजमेंट किया गया है। Take stainless steel, copper and aluminium bar, each about 30 centimetre long and having the same shape. तीन तरह की, अ, रॉड ली गई हैं, 30 सेंटीमीटर लॉन्ग हैं, एल्यूमिनियम, कॉपर और स्टेनलेस स्टील की। ओके, यहाँ पे उन्होंने कुछ डिस्टेंस पे वैक्स के थ्रू पिंस को लगाया है। टू टू सेंटीमीटर के डिस्टेंस पे पिंस को वैक्स के थ्रू लगाया है। All the three bars, stick a pin in each of these spots so that it is upright. Now insert the end of all three bars into a flame at the same time. ये सब प्रोसीजर करने के बाद उनको एक ही समय में गर्म किया गया बर्नर के द्वारा। तो हम देखते हैं कि धीरे-धीरे ये पिंस गिरने लगती हैं, लेकिन हम सबसे पहले देखते हैं कि जो नियरेस्ट पिन है उसका यहाँ से स्टार्ट होगा वो गर्म होना, क्योंकि सबसे पहले ये ऑब्जेक्ट गर्म होगा, उसके बाद ये कूल ऑब्जेक्ट तक हीट ट्रांसफ़र होगी। तो जैसे ये पार्ट गर्म हुआ, इसने ट्रांसफ़र किया हीट को इस फर्स्ट पार्ट में, और फर्स्ट पार्ट में जो वैक्स है, वैक्स आपको पता है हीट में मेल्ट होने लगता है। जैसे ही ये वैक्स मेल्ट होगा, ये पिन अपने आप नीचे गिर जाएगी। कुछ देर बाद सेकेंड पिन कुछ इस तरह से ही ट्रांसफ़र होती जाएगी और पिन्स गिरती जाएंगी। तो आपको इस एक्टिविटी से ये पता चलेगा कि किस तरह से हीट कैसे ट्रांसफ़र हो रही है one by one. Okay, pins falls starting the end near the burner. जो बर्नर के सबसे पास में वो सबसे पहले गिरेगी। It means the transfer of heat takes place from the hot end of the bar to the cold end. जो हीट है वो हॉट बार से कोल्ड बार की तरफ ट्रांसफ़र होगी। This transfer of heat from the hot part of an object to the cold part is called conduction of heat. ये जो हीट का ट्रांसफ़र है हॉट पार्ट से कोल्ड पार्ट की तरफ, वो कहलाता है हमारा conduction of heat. The pins on the copper bar start falling first. जो कॉपर बार है उसकी पिन्स सबसे पहले गिरेंगी। The pins on the steel bar fall comparatively late. और कॉपर बार की जो पिन है वो सबसे पहले गिरेगी, उसके बाद स्टील बार की गिरेगी। Heat is a conducted quickly through copper. जो हीट है वो बहुत जल्दी क्विकली ट्रांसफ़र होता है कॉपर में। Conduction of heat through a substance depend on the property of that substance. जो कंडक्शन ऑफ हीट है वो सब्सटेंस की प्रॉपर्टी पे भी डिपेंड करता है। इसीलिए आज के जो यूटेंसिल यूज़ किए जाते हैं, कुकर्स, बर्तन जो भी यूज़ किए जाते हैं, जो हमको जिसमें गर्म करना पड़ता है, कढ़ाई वगैरह, पैन वगैरह, तो इनमें कॉपर बॉटम यूज़ किया जाता है जिससे वो इजीली जल्दी गर्म हो सके। The conduction of heat take place through a solid substance show that a medium is required for the conduction of heat. तो जो कंडक्शन ऑफ हीट के लिए एक सॉलिड सब्सटेंस की ज़रूरत पड़ती है और that means ये शो करता है कि कंडक्शन ऑफ हीट के लिए कोई भी मीडियम रिक्वायर्ड है, मीडियम बहुत ज़रूरी है। आज हमने कंडक्शन ऑफ हीट के बारे में पढ़ा, ट्रांसफ़र ऑफ हीट के बारे में पढ़ा। आज का लेक्चर हम यहीं ख़त्म करते हैं। नेक्स्ट लेक्चर में हम कन्वेक्शन, कन्वेक्शन और रेडिएशन के बारे में पढ़ेंगे। Thank you.